Hello everyone, welcome to the class. This is me Abhishek Sahu. आज हम पढ़ने वाले हैं motion in plane in just one shot. Guys आपको इस One Shot में पूरा मजा आएगा, इस चीज को मैं आपसे लिख कर कहता हूं। और देखो, अगर आप चाहते हो कि आपको इजीएस्ट वे में जो भी One Shot है उसके शॉर्ट नोट्स आसान भाषा में बिल्कुल जिसको आपको समझने में एकदम मजा आए, आप चाहते हो वो आपको मिल जाए, तो आपको कुछ भी नहीं करना, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल की जो लिंक है ये मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, लेकिन अगर आपको लिंक नहीं जो है वर्क करती है तो आप क्या करेंगे, टेलीग्राम पे जाएंगे और मैनुअली सर्च कर लेंगे Abhishek Sahu Sir Physics और उसको ज्वाइन कर लो। क्लियर है? तो यहां पर ना मैं आपको जितने भी शॉर्ट नोट्स होंगे हमारे वो सब कुछ प्रोवाइड कराऊंगा और ये आप पढ़ लोगे ना तो आपको चैप्टर की पूरी फील आ जाएगी। तो अगर आप बाकी के चैप्टर जैसे कि हमने इससे पहले वेक्टर करा हुआ है, मोशन स्ट्रेट लाइन करा हुआ है, units and measurement, laws of motion सब कुछ करा हुआ है, तो आपको ना इजीएस्ट वे में One Shot चाहिए तो आप बस यूट्यूब पर सर्च करो laws of motion one shot by Abhishek Sahu, motion straight line one shot by Abhishek Sahu, इस तरीके से। हाँ, नाउ तो वेक्टर इस देखो Motion in plane का जो आज हम इस चैप्टर को पढ़ने वाले हैं, इसका एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है वेक्टर, जो कि अपने आप में एक बड़ा टॉपिक है, तो उसको हमने कवर कर लिया है कंप्लीट वेक्टर 45 मिनट में, और एक दो दिन में आपको वीडियो मिल जाएगी कंप्लीट वेक्टर इन जस्ट 20 मिनट। तो अगर आप इस वीडियो को आ, मतलब नाइन्थ ऑफ अगस्त के बाद देख रहे हैं 2022 में, तो आपको डेफिनेटली जो वेक्टर है उसको उसका 20 मिनट शॉर्ट आपको जरूर मिल जाएगा, उसको एक बार देख लेना। तो आज हम स्टार्टिंग करेंगे Motion in plane से। Motion in plane क्या होता है? देखो बड़ी सिंपल सी बात है, मान के चलो कि कोई भी मोशन जो दो एक्सिस में एक साथ हो रहा है, एक्स और वाई एक्सिस में, आप उसको बोलेंगे Motion in plane. क्योंकि देखो अगर मैं आपसे कहूं कि प्लेन क्या होता है तो आप कहेंगे सर प्लेन क्या होता है, तो मैंने कहा मान के चलिए कि मेरे पास ये दो एक्सिस हैं, ये एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस, और यहां पर ये मेरे पास एक प्लेन हो गया, ये मेरे पास एक प्लेन है। क्लियर? तो अभी इस प्लेन में, इसको कौन सा प्लेन बोलूंगा, एक्स वाई प्लेन। तो इस प्लेन में कोई भी मोशन हो रहा है, चाहे मान के चलो कि इंसेक्ट ऐसे ऐसे चल रहा है, इस प्लेन में कोई मोशन हो रहा है, चाहे ऐसे ऐसे हो रहा है, तो इस मोशन को मैं बोलूंगा Motion in plane. क्लियर है? तो प्लेन का जो मोशन है वो कौन सा मोशन है, टू डायमेंशनल मोशन होता है। क्लियर? नाउ अभी आप ये देखो, इसी तरीके से दो, जैसे एक्स वाई प्लेन होता है वैसे ही वाई जेड प्लेन भी हो सकता है, वाई प्लेन ऊपर जेड प्लेन बाहर, तो भाई ये वाई और जेड, तो यहां पर अगर मैं एक शीट फंसा दूं कुछ इस तरीके से तो ये वाई जेड प्लेन हो गया। क्लियर है? अब मैंने कहा सर जो है एक्स जेड प्लेन कौन सा होगा, तो मैंने कहा एक्स एक्सिस ये हो गई, जेड एक्सिस बाहर की साइड, तो एक्स जेड प्लेन कुछ इस तरीके से हो जाएगा। बात समझ में आ गई ना? तो बस ये बात आपको ध्यान में रखनी है। चलिए, तो Motion in plane में हमें मेजरली दो वेक्टर को बहुत अच्छे से पढ़ना होता है, एक पोजीशन वेक्टर और दूसरा डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। इसी जो है वीडियो में हम रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर भी सीखेंगे जो कि आपको आगे यूज में आएगा। चलिए, तो मैं आपको बताऊं पोजीशन वेक्टर क्या होता है। पोजीशन वेक्टर बेसिकली वो वेक्टर है जो कि किसी भी पार्टिकल की पोजीशन को बताता है with respect to a fix point called origin. For example ये ओरिजिन है मेरे पास, ठीक, और यहां पर कोई पार्टिकल है, इसको मैं नाम दे दिया, ये पार्टिकल हो गया P, ठीक है ना। अब ये पार्टिकल किस जगह पर है एक्चुअल में, किस कोऑर्डिनेट में है, किस कोऑर्डिनेट में है, इस वेक्टर को मतलब इसको बताने के लिए हम एक वेक्टर यूज करते हैं, that vector is called position vector. देखो जब हम मोशन स्ट्रेट लाइन पढ़ते थे ना तो ये एक स्ट्रेट लाइन बताते थे। मोशन प्लेन में हमने क्या बताया, ये एक्स और वाई एक्सिस दोनों में मूवमेंट एक साथ, मतलब कर्व लाइन बता दी। तो ये जो वेक्टर हो गया, इस वेक्टर को हमने नाम दिया आर वन वेक्टर। ये क्या है, पोजीशन वेक्टर है, ठीक। नाउ अब ये पोजीशन है, ये एक्स एक्सिस में कुछ पोजीशन होगी इसकी, हमने कहा एक्स वन, और वाई एक्सिस में कुछ पोजीशन होगी, हमने कहा वाई वन। इसी तरीके से ये पार्टिकल कुछ टाइम के बाद यहां पर आ गया, तो हमने कहा इस पॉइंट पर इसकी जो पोजीशन हो गई उसका पोजीशन वेक्टर हो गया are to, और इस कोऑर्डिनेट का नाम हो गया एक्स एक्सिस में होगा किसी पॉइंट पर एक्स टू और वाई एक्सिस में हो गया वाई टू। क्लियर है ना? ध्यान देंगे, बहुत अच्छी बात। देखिए अभी क्या होता है कि ये तो हो गए पोजीशन वेक्टर। अभी इस पोजीशन वेक्टर को मैं सिस्टमैटिक फॉर्म में कैसे लिखता हूं? आपने यूनिट वेक्टर पढ़ा है, एक्स एक्सिस में जो वेक्टर होता है उसको हम बोलते हैं आई कैप, वाई एक्सिस में जो वेक्टर उसको हम बोलते हैं जे कैप, और जेड एक्सिस में जो वेक्टर होता है उसको हम बोलते हैं के कैप। तो अगर मैं पोजीशन वेक्टर को लिखना चाहता हूं तो मैं कुछ इस तरीके से लिख सकता हूं। देखना जरा, एक्स एक्सिस में तो एक्स आई कैप प्लस ये वन है, और उसके बाद वाई, देखो पहले वाला जो वेक्टर है मतलब पार्टिकल जो सबसे पहले इसकी पोजीशन क्या है वाई वन में ये जे कैप। अब मैं सेकंड बार देखता हूं आर टू वेक्टर कैसे लिखूंगा इसको, देखो एक्स टू एक्स एक्सिस में तो आई कैप प्लस, अब पोजीशन वाई की बदल गई तो वाई टू और वाई एक्सिस में तो जे कैप। क्लियर नाउ अभी क्या होता है, ये मैंने जो है पार्टिकल की पोजीशन बता दी अलग अलग टाइम पर, पहले पार्टिकल यहां होगा, अब पार्टिकल यहां आ गया। अब इसके बाद अगर मैं इन पार्टिकल की डिस्प्लेसमेंट बताना चाहता हूं तो वो कैसे बताऊंगा, तो वहां पर जो है यूज होता है डिस्प्लेसमेंट वेक्टर का। It gives displacement of particle between two point. तो अभी इनिशियल और फाइनल पॉइंट के बीच का जो शॉर्टेस्ट पाथ होता है इसको हम बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, और इसको मैं लिख देता हूं डेल आर वेक्टर। तो डेल आर वेक्टर को मैं कैसे लिखूंगा, मैं लिखूंगा R two vector minus R one vector. Clear है नाउ? तो अभी डेल आर वेक्टर को लिखना है मुझे तो किस तरीके से लिख सकता हूं, आर टू वेक्टर की वैल्यू देखो सिंपल uh, ऐसा कर दूं कि आई में से आई को माइनस, जे में से जे को माइनस, तो x2 वेक्टर मतलब x2 minus x one i cap, और यहां पर माइनस साइन लगाया, और y2 माइनस, ये देखो r2 माइनस आई आर वन, मतलब जो है r1 करना होता है हमेशा, तो y2 माइनस वाई वन, और यहां पर कितना हो जाएगा भाई, देखो ठीक है, चलिए तो मैं यहां पर ऐसे करूंगा y2 माइनस वाई वन, ठीक, ये माइनस का साइन है, चलिए, और ये यहां पर हो जाएगा जे कैप, ठीक। तो यहां पर आप दोनों का माइनस साइन कॉमन लेने के बाद प्लस आ जाएगा, मतलब ये कुछ इस तरीके से लिख जाएगा। आर टू वेक्टर की वैल्यू क्या है, x two i cap, x two i cap plus y two j cap, और उसके बाद माइनस साइन लगाया तो x one i cap plus और ये माइनस हो जाएगा यहां पर वाई वन जे कैप, ठीक है। मतलब मैंने ये वैल्यू को माइनस कर दिया ये वाली वैल्यू से। अब मैं सेपरेट करके ऐसे लिख सकता हूं कि x2 two minus x one i cap और यहां पर प्लस साइन लगाया, देखो y2 के आगे प्लस लगाया तो y2 minus y one j cap, इस तरीके से मैं लिख दिया। तो अगर मैं डिस्प्लेसमेंट वेक्टर को इस तरीके से लिख सकता हूं, del r vector is equal to, ये देखो ये क्या है, del x i cap plus और ये del y j cap, clear now. तो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्या हो गया, इंडिपेंडेंट हो गया भाई, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस की दोनों की इंडिपेंडेंट, दोनों के वेक्टर का सम है, ये दोनों की डिस्प्लेसमेंट का सम, क्लियर। तो मोशन प्लेन में कभी भी आपको डिस्प्लेसमेंट निकालनी हो तो आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। आगे बढ़ेंगे थोड़ा सा, अभी देखिए, अभी यहां पर एक कॉन्सेप्ट होता है जिसको हम बोलते हैं एवरेज वेलोसिटी। देखो वेलोसिटी हमेशा दो टाइप की है, एक एवरेज वेलोसिटी जो जनरली जो हम बात करते हैं वो होती है एवरेज वेलोसिटी। जैसे मान के चलो आप एक सिटी से दूसरी सिटी जा रहे हो, आपने कहा मैं 60 किलोमीटर पर आवर से आया हूं, तो आप ऑब्वियस सी बात है ना कि 60 किलोमीटर पर आवर जो आपकी वेलोसिटी है वो फिक्स तो नहीं रही होगी। बोला आप गाड़ी का एक्सेलरेटर बोला 60 से ना तो 59 जाएगा और ना ही 61, ऑब्वियस सी बात है वेलोसिटी कम हुई होगी, ज्यादा हुई होगी। तो जनरली जो हम बताते हैं ना वो एक एवरेज बताते हैं। और अगर आपने देखा हो अपनी गाड़ी में स्पीडोमीटर होता है, पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पर, पर्टिकुलर मतलब उस पर्टिकुलर टाइम पर जो वेलोसिटी होती है या जो स्पीड होती है उसको वो जो है ना वो बताता है स्पीडोमीटर। फॉर एग्जांपल 90 पे है, फिर आपने रेस छोड़ दी तो हल्की सी जो है हल्की हल्की वो आपको जो है 88 85 पे बता देता है, रेस दी तो जो है इमीडिएटली आपको 105 पे बता देगा। तो पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पर जो वेलोसिटी होती है उसको अपन बोलते हैं इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। जबकि जो एक बड़े टाइम इंटरवल की जब हम बात करते हैं तो हम उसको बोलते हैं एवरेज वेलोसिटी। क्लियर है नाउ? जनरली हम एवरेज वेलोसिटी यूज करते हैं। देखो एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला होता है change in displacement upon change in time, हम जानते हैं। अब देखो आप यहां पर पहले कहां थे, हम थे पहले इस जगह पे, आ, मैंने बोला ना कि आप x1 y1 पर हो, उसके बाद यहां पर आ गए, ये हो गया x2 y2, ये है R1 vector और ये है R2 vector. Clear? Now आपको ध्यान देना है कि भाई अगर आप यहां से यहां तक आ गए तो ये फाइनल पॉइंट है और ये इनिशियल पॉइंट है, तो R2 माइनस R1 करोगे तो आपको निकालना है वेलोसिटी। तो वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या? वेलोसिटी का फॉर्मूला है डेल आर वेक्टर। क्या है? डेल आर वेक्टर, मतलब change in displacement, del R vector upon del T. Del R को क्या मैं R2 माइनस R1 लिख सकते हैं? बिल्कुल। अब R2 माइनस R1 को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं। देखो x2, देखो ना R2 की वैल्यू माइनस R1 की वैल्यू, इसके बाद एक्स एक्स वाले एक साइड कर दिए, वाई वाले एक साइड कर दिए, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, वेलोसिटी को मैं ऐसे लिख सकता हूं, देखो ऊपर डेल एक्स अपॉन में डेल टी, ऊपर डेल एक्स अपॉन में डेल टी, ऊपर डेल वाई अपॉन में डेल टी। तो ये देखो वेलोसिटी, एवरेज वेलोसिटी अगर मुझे निकालना है तो मैं इस तरीके से निकाल सकता हूं। कोई भी क्वेश्चन है आप इस तरह से वेलोसिटी निकाल पाएंगे। अब हम बात करते हैं भाई एवरेज वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या होती है, तो आपको समझना है in the direction of displacement, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन में, तो डिस्प्लेसमेंट अगर इस डायरेक्शन में हुई है तो इसके पैरेलल आप कंसीडर कर सकते हैं यही डायरेक्शन है वेलोसिटी की। क्लियर है? यही मतलब parallel to the displacement direction होती है किसकी? वेलोसिटी की। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब देखो नेक्स्ट है हमारे पास इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। ध्यान देना भाई, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी क्या होता है इसको जरा समझ लो कि किसी भी पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पर जो वेलोसिटी है उसको हम बोलेंगे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। हमने बात कर ली अभी देखो, अभी देखो एवरेज वेलोसिटी आपने निकाली थी del x upon del t, del y upon del t. अब समझो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का मतलब मैंने क्या बताया कि पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पर जो वेलोसिटी होती है वो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी है। तो जब भी फिजिक्स में लिखा हो आपको डेल टी, तो डेल टी का मतलब होता है एक बड़ा टाइम इंटरवल, और जब भी लिखा हो dt, तो dt का मतलब होता है कि ये टाइम इंटरवल इनफाइनाइटली स्मॉल है, मतलब बहुत बहुत छोटा, हाँ चेंज नाम के लिए सिर्फ। तो जब जो डेल टी है ये बहुत छोटा हो जाएगा, टाइम इंटरवल बहुत छोटा हो जाएगा, तो हम इसको बोलते हैं dt, मतलब infinitely small change in time. Clear है? तो जब भी हमें इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी वगैरह निकालनी होती है तो dt के फॉर्म में लिखते हैं। हाँ, dx मतलब बहुत छोटी सी डिस्प्लेसमेंट, तो v is equal dx by dt i cap, dy by dt j cap, इस तरीके से हो जाएगा। अब हम बात करते हैं कि जैसे मान के चलो कि इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या होती है, तो हमने कहा भाई जब भी हम बात करेंगे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी की, तो जब हम इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी की बात करेंगे तो आपको समझना है कि लेट से आप पॉइंट P1 पर होंगे, तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का मतलब क्या, पर्टिकुलर इंस्टेंट पर। हाँ, तो आपको यहां पे दो पॉइंट के बीच में नहीं बतानी है, आप इस पर्टिकुलर पॉइंट पर टेंजेंट ड्रॉ करेंगे तो आपको P1 पर वेलोसिटी की डायरेक्शन, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी की डायरेक्शन मिल जाएगी। अगर इस पॉइंट पर टेंजेंट ड्रॉ करेंगे तो इस पॉइंट पर इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी की डायरेक्शन आपको मिल जाएगी। क्लियर है? तो भाई टेंजेंट किसी भी पॉइंट पर अगर आप ड्रॉ करते हैं तो उस पॉइंट पर इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी की डायरेक्शन होती है। ये फॉर्मूला होता है, ये हम बता सकते हैं। समझ में आ रहा है ना?
कमेंट सेक्शन में आपका कमेंट चाहिए मुझे, मुझे आप, आप देखो, अगर आपको इतना क्लियर हो रहा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताओ, क्योंकि जब आप कमेंट करते हो मुझे एनर्जी मिलती है, मुझे एनर्जी मिलेगी तो आपको भी बहुत भयंकर एनर्जी मिलेगी। कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट का इंतजार कर रहा हूं गाइस। हाँ देखिए जरा, एवरेज एक्सेलरेशन की हम बात करते हैं तो एवरेज एक्सेलरेशन क्या होता है? तो देखो बड़ी सिंपल सी बात है कि एवरेज एक्सेलरेशन का मतलब है change in velocity upon change in time. तो मान के चलिए कि भाई इस पॉइंट पर कुछ वेलोसिटी हो, हो सकती है v1, आ, या चलो आ, फिर से हम बात करेंगे थोड़ा सा, और इस पॉइंट पर कुछ वेलोसिटी हो सकती है v2। ठीक, चलिए अभी जैसे मान के चलो भाई इस पॉइंट पर वेलोसिटी क्या है, तो मैंने कहा इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, तो इस पॉइंट पे वेलोसिटी हो गई ये, टेंजेंट ड्रॉ कर दूं, चलिए तो टेंजेंट हो गया इस डायरेक्शन में। और इस पॉइंट पर वेलोसिटी क्या है, तो मैंने कहा इस पॉइंट पे वेलोसिटी हो गई इस डायरेक्शन में, लेट से ये हो गई v1 और ये हो गई v2। ठीक, सुनना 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 ध्यान से, ठीक है। अभी सुनो, तो फॉर्मूला तो सेम बन जाएगा, del v upon del t i cap में, del v upon del t j cap direction में। क्लियर। अब हम बात करेंगे डायरेक्शन की, तो डायरेक्शन देखो कैसे निकालते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास बात तो समझ में आ रही है ना कि del v upon del t calculate कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, है कि नहीं। चलिए अभी सुनो, मान के चलो कि भाई यहां पर वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या है, तो एवरेज एक्सेलरेशन में जब भी हम बात करते हैं तो वेलोसिटी की डायरेक्शन, ये सॉरी एक्सेलरेशन की डायरेक्शन हमें निकालनी होती है। तो कैसे निकालेंगे, देखो वेलोसिटी की डायरेक्शन इस पॉइंट पे कहां है, बोला ये है, तो ये v1 vector. ठीक, चलिए अभी देखो यहां पे v2 की डायरेक्शन कहां है, बोला यहां, तो अब इन दोनों को ना ज्वाइन कर दो, ये ज्वाइन कर दिया, क्लियर। ये देखो ये साइड है ना ये, तो इन दोनों को पीछे मिला दिया, ऐसे मिला दिया, ठीक, डायरेक्शन नहीं बदली, ये हो गया v2 vector. तो अब v1 से लेकर के v2 तक अब आप एक वेक्टर ड्रॉ करेंगे, ये आपको बताएगा चेंज इन वेलोसिटी की डायरेक्शन। क्या बताएगा, चेंज इन वेलोसिटी की डायरेक्शन, और चेंज इन वेलोसिटी की डायरेक्शन में ही एक्सेलरेशन की डायरेक्शन होती है। तो अगर आपसे पूछे कि भाई कोई एवरेज एक्सेलरेशन की डायरेक्शन बताओ, तो आप क्या कहेंगे, दो पॉइंट के बीच में जो भी वेलोसिटी की डायरेक्शन है आप वहां पर टेंजेंट ड्रॉ करें, और दो पॉइंट के बीच में जो जो चेंज इन वेलोसिटी की डायरेक्शन है वही डायरेक्शन होती है एवरेज वेलोसिटी, एवरेज एक्सेलरेशन की डायरेक्शन। चेंज इन वेलोसिटी की डायरेक्शन में ही किसकी डायरेक्शन होती है, एवरेज एक्सेलरेशन की डायरेक्शन। क्लियर हुआ? नाउ ये ये हमने इस तरह से बता दिया। अभी हम बात करेंगे इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन की, जो शायद अभी हमने मिस कर दिया। तो इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन में क्या होता है, बड़ी सिंपल सी बात है। देखो मान के चलो कि मेरे पास ये एक पॉइंट हो सकता है। अब इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन की जब हम बात करते हैं तो क्या होता है, इंस्टेंटेनियस का मतलब है कि बहुत छोटा सा टाइम इंटरवल। तो फॉर एग्जांपल भाई ये हो गया आपके पास पॉइंट P या P1। अब पॉइंट P2 मैं यहां पे नहीं मान सकता क्योंकि इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन में जो दो पॉइंट्स हैं ये एकदम बराबर बराबर, मतलब बहुत ज्यादा क्लोज होंगे, इनफाइनाइटली स्मॉल डिस्टेंस पर होंगे। हाँ, तो लेट्स से P1 की वेलोसिटी ये हो गई। अब जो पॉइंट P2 है वो यहां पे है, तो यहां पर है, तो लेट्स से पॉइंट P2 यहां पर है, क्योंकि मुझे छोटी सी बहुत छोटा सा टाइम इंटरवल चाहिए ना, आ, तो P2 पे अगर मैं टेंजेंट ड्रॉ करूंगा तो यहां जाएगा। तो इस तरह से अगर मैं इस पॉइंट पर, ये देखो ये V1 और ये V2, तो अगर मैं यहां पर ये आ, बताऊंगा चेंज इन वेलोसिटी की डायरेक्शन तो कहां होगी, अंदर की साइड। तो अगर मुझे बताना है इस पॉइंट पर एवरेज एक्सेलरेशन की डायरेक्शन, सॉरी इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन की डायरेक्शन क्या है, तो मैं इस डायरेक्शन में बता सकता हूं चेंज इन वेलोसिटी की डायरेक्शन में। ऑल्दो आपको ध्यान रखना है कि ये जो पॉइंट्स है ये इनफाइनाइटली स्मॉल डिस्टेंस पर होते हैं, मतलब बहुत छोटी सी डिस्टेंस पर क्लोज होते हैं। यहां पर तो मैंने फिर भी बहुत पास पास में बता दिया। तो ये किसकी डायरेक्शन है, यह इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन की डायरेक्शन, ठीक है। अभी आपको ध्यान रखना है। अब इस पर जो क्वेश्चन है ये एकदम इतने छोटे छोटे से ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बिल्कुल आपको कोऑर्डिनेट में प्लस माइनस करना होता है, आप आराम से कर सकते हैं। न्यूमेरिकल के लिए अलग से जो वीडियोस हम लेकर के आएंगे, जरूर लेकर के आएंगे। चलिए अभी हम बात करेंगे भाई रिलेटिव वेलोसिटी। टू डायमेंशन में रिलेटिव वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट क्या कहता है, ठीक है, समझना चीजों को। देखिए देखो आपने मोशन इन वन डी मतलब स्ट्रेट लाइन में तो जो है रिलेटिव वेलोसिटी समझा हुआ है। रिलेटिव वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट ये कहता है कि भाई एक्चुअल में जो वेलोस दो कार या दो व्हीकल या दो इंसान किस वेलोसिटी से दौड़ रहे हैं ये रिलेटिव है, मतलब किसी भी चीज की जो वेलोसिटी है ये एब्सोल्यूट नहीं है। एब्सोल्यूट का मतलब है कि अगर आप 5 मीटर पर सेकंड से भाग रहे हो तो आप वो कहीं से भी देखें, कोई भी देखे, हमेशा 5 मीटर पर सेकंड ही दिखाई पड़ेगा, वो होता है एब्सोल्यूट। लेकिन रिलेटिव वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट कहता है कि आप 5 मीटर पर सेकंड से भाग रहे हो, आपको कोई बंदा अगर अलग रेफरेंस से देख रहा है, उसकी फ्रेम ऑफ रेफरेंस स्टेशनरी है, तो आपको जो है वो कुछ और दिखाई पड़ेगा। हाँ, और अगर जो है वो ऐसे आ रहा है तो 5 मीटर पर सेकंड की जगह आपकी कुछ और वेलोसिटी दिखाई पड़ेगी। अगर वो किसी और एंगल पे भागते हुए आपको देख रहा है तो आपकी वेलोसिटी कुछ और नजर आएगी। तो रिलेटिव वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट ये कहता है कि आप अगर अलग अलग रेफरेंस फ्रेम से देखेंगे, आप अगर अलग अलग एंगल से देखेंगे तो आपको जो वेलोसिटी है वो अलग अलग नजर आएगी। अब वेलोसिटी कितनी नजर आती है वही हमसे क्वेश्चन है पूछा जाता है। तो देखिए जरा, तो मान के चलो दो ऑब्जेक्ट होंगे, दो कार, दो व्हीकल हो सकते हैं हमारे पास, एक है ए और दूसरा है बी। तो अगर ए की वेलोसिटी को देखो, relative velocity in two dimension मतलब प्लेन में बात चल रही होगी, इस बार एंगल वेंगल पे दो ऑब्जेक्ट भाग रहे होंगे, स्ट्रेट लाइन में स्ट्रेट ही भाग रहे थे, है कि नहीं? चलिए भाई, तो देखो velocity of A with respect to B की हम बात कर रहे हैं। तो अगर ए को दौड़ता हुआ देख रहा है बी, तो हम इसको कैसे लिखेंगे? हम इसको लिखेंगे velocity of A with respect to B, V A B vector. अब देखो velocity of A minus velocity of B, जो देख रहा है उसको पीछे लिखेंगे और उसको सब्ट्रैक्ट करेंगे। अभी क्या होता है, इस तरह के क्वेश्चन में वेक्टर डायग्राम आपको बनाना होता है। वो कैसे बनाएंगे, बहुत बहुत आसान है। देखो क्या करेंगे, हमेशा याद रखो, देखो जो देखेगा, बात सुनिए, जिसके रिस्पेक्ट में वेलोसिटी फाइंड करनी है, जैसे कि velocity of A with respect to B, उसे स्टेशनरी कंसीडर करेंगे। मतलब मान के चलो आपके मोशन को मैं देख रहा हूं, भले ही मैं भाग रहा हूं, तो मुझे आप स्टेशनरी कंसीडर करेंगे। मैं देख रहा हूं ना, तो मैं खुद को स्टेशनरी कंसीडर करूंगा, ठीक है, तब क्वेश्चन सॉल्व होता है। क्लियर नाउ? और जैसे मैं जा रहा हूं इस डायरेक्शन में, जिसके रिस्पेक्ट में सब समझ में आएगा, घबराओ मत, घबराओ मत। जिसके रिस्पेक्ट में वेलोसिटी फाइंड करना है उसे स्टेशनरी कंसीडर करो और उसके ऑपोजिट के साथ रिजल्टेंट फाइंड करो। मतलब मैं देख रहा हूं मोशन को और मैं ऐसे भाग रहा हूं, तकड़क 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 तकड़क, तो क्या करेंगे, मुझे आप स्टेशनरी कंसीडर करोगे। अब मान के चलो मेरी वेलोसिटी इस डायरेक्शन में, तो जब भी आप वेक्टर बनाओगे ना, जब भी आपको रिजल्टेंट फाइंड आउट करना है तो मेरे ऑपोजिट डायरेक्शन के साथ फाइंड आउट करोगे। बोला सर क्यों, आसान होगा। हाँ ऐसे ही फाइंड आउट कर सकते हैं क्योंकि ये रिलेटिव है। क्या है, रिलेटिव। इक्वेशन के अकॉर्डिंग जो है डायग्राम बनाते हैं। एक बार फिर मैं भाग रहा हूं, तो जैसे मान के चलो मैं इस साइड भाग रहा हूं और मैं ही मोशन को ऑब्जर्व कर रहा हूं, तो मैं भाग भले ही इस साइड रहा हूं, लेकिन डायग्राम में मेरा ऑपोजिट कंसीडर करना है आपको। कैसे, जैसे देखो मैं यहां पर देखो velocity of A with respect to B, मान के चलो कि भाई ए जा रहा है, ए जा रहा है, कहीं पे भी जा रहा होगा ए, मुझे नहीं पता, लेट से चलो ए ये रहा, ठीक, और बी ये रहा, ठीक है। अब देखना जरा, इन दोनों बीच में कुछ एंगल बन रहा है थीटा। तो अभी आप ये देखो कि वेलोसिटी ऑफ बी ये दिया है, तो मुझे क्या करना है, देखो यहां पर प्लस, मैं यहां पर क्या करूंगा कि वेलोसिटी ऑफ बी का नेगेटिव मुझे दिखाना है डायग्राम में, तो बी का नेगेटिव क्या होगा, बी का नेगेटिव होगा ये, तो वेलोसिटी ऑफ बी का नेगेटिव ये हो गया, समझ में आया। और रिजल्टेंट अब मैं बताऊंगा इन दोनों के बीच में, तो 180 माइनस थीटा यहां पर मुझे दिखेगा, सब समझ में आ जाएगा। मैं आपको एक क्वेश्चन करवा देता हूं, जैसे कि देखो यहां पर आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। जैसे कि एक पार्टिकल है जो मूव कर रहा है स्ट्रेट लाइन में, पार्टिकल पी है, चलो मैं डायग्राम बना लेता हूं। पार्टिकल पी है जो स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है, तो मैंने कहा ये भाई ये क्या है, velocity of P with a velocity of 3 metre per second. तो मैंने कहा भाई इसकी वेलोसिटी क्या है, इसकी वेलोसिटी है 3 मीटर पर सेकंड, ठीक, मीटर पर सेकंड हम कंसीडर कर लेते हैं। आगे क्या दिया हुआ है, another particle Q has velocity 4 metre per second moving at 30 degree to the path of P। मतलब एक दूसरा पार्टिकल है जो 4 मीटर पर सेकंड से जा रहा है। ये कौन है भाई? ये आपके पास वेलोसिटी ऑफ क्यू, ये क्यू पार्टिकल है, ये 4 मीटर पर सेकंड से जा रहा है और इसकी वेलोसिटी क्या है, मतलब कितने एंगल पे, 30 डिग्री। फाइंड आउट क्या करना है, find the speed of Q with respect to P, मतलब रिलेटिव टू पी, मतलब मुझे फाइंड आउट करना है velocity of Q with respect to P। तो मैं क्या लिखूंगा यहां पे, मैं लिखूंगा velocity of Q with respect to P मुझे फाइंड आउट करना है, तो मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूं, velocity of Q minus velocity of P। अब देखना वेक्टर डायग्राम कैसे बनाएंगे, फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, इक्वेशन के अकॉर्डिंग। क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, वेलोसिटी ऑफ क्यू, ये यहां पे प्लस साइन लगाया, negative of velocity of P vector. Clear, बस यही दिखाना है। तो वेलोसिटी ऑफ क्यू ऐसे है और velocity of negative of velocity of P, तो ये दिखाऊंगा मैं यहां पर। तो ये हो गया वेलोसिटी ऑफ पी नेगेटिव। ठीक, अब इन दोनों के साथ मुझे रिजल्टेंट निकालना है, किसका, इन दोनों का मुझे रिजल्टेंट निकालना है, क्योंकि ये मेरी इक्वेशन में आ रहा है, तो इन दोनों के साथ रिजल्टेंट निकालूंगा। तो भाई देखो, तो जब क्यू के मोशन को पी ऑब्जर्व करेगा, जब क्यू के मोशन को पी ऑब्जर्व करेगा तो मैंने इसको रेस्ट में कंसीडर कर लिया। अभी कैसे दिखेगा इसका रिजल्टेंट, इसको ऐसे नजर आएगा इन दोनों के बीच में, और इन दोनों, तो देखो इन दोनों बीच में रिजल्टेंट नजर आएगा, कितना एंगल बन रहा है 150 डिग्री। तो देखो वीपी और वीक्यू का जो, जो रिजल्टेंट है 150 डिग्री पे, वो मुझे निकालना है। और ऐसा फॉर्मूला क्या होता है, तो देखो जरा वीक्यू और वीपी का रिजल्टेंट निकालना है मुझे, कितनी वैल्यू, कितनी वेलोसिटी नजर आएगी, तो क्या करूंगा, वीपी का स्क्वायर, देखो वीपी का स्क्वायर या माइनस वीपी का स्क्वायर, चलिए वैल्यू तो सेम है, मतलब मैग्नीट्यूड लेना है मुझे, तो मैं यहां पे लूंगा वीपी का स्क्वायर, वैल्यू तो सेम है, प्लस वीक्यू का square plus two VP into VQ into cos theta. और कॉस थीटा कितना है, इन दोनों बीच का एंगल, ये वाला एंगल देखो जरा, क्योंकि इन दोनों बीच में रिजल्टेंट निकाल रहे हैं, बोला 150 डिग्री। तो यहां से आप एंगल निकाल लो, मतलब वेलोसिटी ऑफ क्यू निकाल लो विद रिस्पेक्ट टू पी, कितना आएगा भाई, ये आ जाएगा। बात कुछ समझ में आ रही है? तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं बड़ी ही आसानी से। तो ये कॉन्सेप्ट है। इसी तरीके से आप बाकी सारी प्रॉब्लम भी जो है बिल्कुल हिला दोगे अपने आप आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। अब रेनमैन प्रॉब्लम पे आ जाते हैं भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है ना रेन, रेनमैन प्रॉब्लम, आपने ही पढ़ा होगा। तो रेनमैन प्रॉब्लम देखो किस तरीके सॉल्व करते हैं। ये आपके स्कूल के लिए, आईआईटी जेईई NEET के लिए, सबके लिए इंपॉर्टेंट है। मैं आपको एक चीज बता रहा हूं, बस सिंपल सी बात, कभी भी रिलेटिव वेलोसिटी में याद रखना है। देखो रेनमैन प्रॉब्लम में क्या क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, आप बताओ मुझे, आपसे पूछ, कमेंट सेक्शन बताना है समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। मैं कमेंट सेक्शन में आपका इंतजार करूंगा, क्योंकि आपका कमेंट मेरे लिए मतलब आप ये मान के चलो मोटिवेशन होता है कि मुझे पता पड़ जाए कि हाँ भाई कम से कम आप तो हो जिसने ये वीडियो देखी है। तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ, मुझे हर एक बच्चे का कमेंट चाहिए, है कि नहीं? चलिए भाई आगे बढ़ते हैं अभी। तो रेनमैन प्रॉब्लम में आपसे पूछा जाता है कि बारिश हो रही है, बंदा खड़ा है, बंदा दौड़ रहा है, ठीक है, किसी के भी पीछे दौड़ रहा हो, लेकिन क्या है कि किस एंगल पे छाता खोला जाए कि वो बंदा बारिश से बच जाए। हाँ, कभी-कभी क्या होता है कि बारिश भी ऐसे आ रही है, वो भी ऐसे जा रहा है, तो किस एंगल पे छाता खोला जाए? तो बहुत ज्यादा आसान है। देखिए क्या होता है कि देखो बहुत सिंपल सी बात है, इसमें तीन चार केस बनेंगे, सारे केस आप बना दोगे, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप मुझ पर विश्वास रखो बस। देखिए क्या करना है, देखो बहुत सिंपल सी बात, रेनमैन प्रॉब्लम में चार केस बन रहे हैं। हो सकता है पहला केस ये हो गया कि बारिश आ रही है, इंसान रेस्ट में खड़ा हुआ है, ठीक। दूसरा केस क्या हो गया, बारिश आ रही है, इंसान भाग रहा है, मतलब बारिश सीधे आ रही है। तीसरा केस क्या हो गया कि बारिश एंगल पे आ रही है, ये बंदा सीधा भाग रहा है। चौथा केस क्या हो गया, क्या हो गया कि बारिश भी एंगल पे आ रही है और ये बंदा भी एंगल पे भाग रहा है। अब इन सभी केसेस में इनको छाता किस एंगल पे जो है खोलना पड़ेगा, तो बस आपको याद रखना है कि बारिश कैसे हो रही है डजंट मैटर। क्या याद रखना है, बारिश कैसे हो रही है डजंट मैटर, हमें कैसे नजर आ रही है मैटर्स अ लॉट गाइस। बस इतनी सी बात में आपका काम हो जाएगा। बारिश कैसे हो रही है इस बात से फर्क नहीं पड़ता, बारिश हमें कैसी नजर आ रही है इस बात से फर्क पड़ता है, और हमें जैसी नजर आएगी वैसे ही छाता उसके ऑपोजिट छाता खोल देना है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। तो यहां पर तो बारिश की वेलोसिटी डिपेंड नहीं करती, बारिश की वेलोसिटी डिपेंड करती है कि भाई मैन के रिस्पेक्ट में कैसी है, मैन को कैसी नजर आ रही है। तो velocity of rain doesn't matter, velocity of rain with respect to man matter, with respect to man matters. ठीक है, ये चार केसेस हैं, इन चारों को आराम समझ लेते हैं, आप खुद से बना दो, कोई बात नहीं है। हाँ याद रखो, डायग्राम हमेशा, डायग्राम हमेशा फॉर्मूले के अकॉर्डिंग बनाओगे ना तो आपको मजा आ जाएगा। डायग्राम कैसे बनाना है, फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। तो क्या करेंगे, बड़ी सिंपल सी बात है कि जैसे देखो पहला केस, आपको क्वेश्चन क्या है, at what angle man should hold umbrella, ठीक है, to save himself from rain. तो देखो पहला केस क्या है, बारिश सीधी गिर रही है 10 मीटर पर सेकंड, तो मैंने कहा भाई वेलोसिटी ऑफ रेन क्या है, 10 मीटर पर सेकंड, और इंसान जो है रेस्ट में खड़ा हुआ है तो उसकी कोई वेलोसिटी नहीं है। तो आपको एंगल, uh, किस एंगल पे खोलोगे अम्ब्रेला, तो फिर किस, uh, तो फिर जो है बारिश से आप बच जाओगे। तो बड़ी सिंपल सी बात है, velocity of rain with respect to man निकालो, ठीक। तो velocity of rain with respect to man निकालो तो V R vector minus V M vector हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा। अब आप इसको कैसे लिख सकते हो, वी आर वेक्टर प्लस और माइनस को आपने अलग लिख दिया, लिख सकते हो कि लिख सकते, ठीक है। अभी आप इसी का जो है डायग्राम बना दो, नहीं समझे देखो मैं आपको समझा दे रहा हूं, मुझे जो है वीडियो बड़ी हो जाओ कोई दिक्कत नहीं है। V R M vector is equal to V R vector, क्या मैं इसको ऐसे ही लिख सकता, plus of minus V M vector लिख सकता हूं ना। अब मान के चलो भाई मैं आपको ये बताऊं कि भाई देखना जरा ध्यान से देखो, मैं डायग्राम मुझे बनाना है, तो पहली चीज तो यहां पर वैल्यूज देखो क्या है कि बारिश नीचे हो रही है ना, तो माइनस का टेन जे कैप आएगा, और मैन की वेलोसिटी क्या है, जीरो है, ठीक। तो आप यहां पर समझ लो कि velocity of rain with respect to man, अब इसी का डायग्राम बनाओ, इस इक्वेशन का हमेशा डायग्राम बनाना है। तो बारिश की वेलोसिटी कहां है, ये देखो नीचे की साइड कितनी है, माइनस टेन जे कैप, ठीक। नाउ अभी आप समझ लो यहाँ पे कि बारिश की वेलोसिटी ये है, तो अम्ब्रेला ये एक्चुअल में क्या है, velocity of rain with respect to man, क्या है, velocity of rain with respect to man ये है। तो velocity of rain with respect to man के जस्ट ऑपोजिट, क्योंकि इंसान को कैसी नजर आ रही है उसके ठीक ऑपोजिट डायरेक्शन में छाता खोलेगा, ठीक। अच्छा ये बताओ कितना है, वर्टिकल के साथ कितना एंगल बन रहा है, तो theta is equal to zero degree पे छाता खोल ले, बस यही चाहिए उसको क्योंकि रुका हुआ है। अब दूसरा केस ऐसा बन जाता है, अब समझना जरा, कैलकुलेशन आप करोगे, कमेंट सेक्शन मुझे आपसे आंसर चाहिए, मैं चाहता हूं कि आप, आप भी जो है इस वीडियो में पूरी तरीके से इन्वॉल्व हो। नाउ अभी बताओ जरा, मैं आपसे अगर कहता हूं, मैं आपसे अगर कहता हूं कि भाई ये बंदा ना, मतलब बारिश सीधी हो रही है और ये बंदा ऐसे भाग रहा है, अब बताओ तो आप किस एंगल पे वो पकड़ना चाहता, तो velocity of rain with respect to man, तो velocity of rain minus velocity of man, ऐसे करेंगे नाउ, तो velocity of rain with respect to man, तो आप ये देखो कि वेलोसिटी ऑफ रेन कितनी है, 10 माइनस का 10 है, ठीक है। अच्छा ये बताओ, इसके बाद ये बताना, अच्छा क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, एक मिनट रुक जाओ, चलो सीधे सीधे लिख लेते हैं। तो माइनस का 10 जे कैप, ठीक। चलिए अब वेलोसिटी ये, ये कहां है, तो मैंने कहा ये है आपके पास माइनस का, ये देखो ये तो 5, ये तो वैल्यू प्लस में ही है राइट से, लेकिन फॉर्मूले का माइनस तो है, तो माइनस का 5 आई कैप। अब इसके हिसाब से आप डायग्राम बनाओ, अब समझना इस इक्वेशन के हिसाब से डायग्राम बनाओ, ध्यान से देखना। तो वी आर एम ये क्या है, माइनस का 10 जे कैप, तो माइनस का 10 जे कैप नीचे की साइड है, ठीक। अब 5 आई कैप, ये कुछ 5 आई कैप हो गया, ठीक। तो ये, ये 10 और ये 5, अब इन दोनों का रिजल्टेंट कहां जाएगा, इन दोनों का रिजल्टेंट, इन दोनों का रिजल्टेंट निकालना है, तो ये करीब कहां हो जाएगा, थोड़ा 10 की साइड ज्यादा जाएगा, ये रिजल्टेंट हो गया। 5 है ना तो थोड़ा छोटा होगा, तो मैंने यहां दिखा देता हूं, देखिए जरा, तो ये 10 जे कैप और ये, अब मुझे क्या निकालना है कि भाई ये देखो ये क्या है, वी आर एम का, ये तो वेक्टर फॉर्म है और ये रिजल्टेंट, तो इसके जस्ट ऑपोजिट डायरेक्शन में अम्ब्रेला खोल लेंगे। अब कितने एंगल पे है, तो भाई ये एंगल फाइंड आउट कर लो, तो ये अल्टरनेट एंगल है, ठीक है। तो ये थीटा की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, और कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो हमेशा इधर को टेन थीटा से निकालेंगे। तो tan theta is equal to क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो ये देखो ये बेस नजर आ रहा है और ये परपेंडिकुलर नजर आ रहा है। बेस की वैल्यू क्या है, ये वाली लाइन 10 है, तो बेस की वैल्यू हो गई 10, ठीक, सॉरी परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या है, ये वाली लाइन 5 है तो ये 5 अपॉन में ये वाली लाइन कितनी है 10। तो आप मुझे बताओ टेन थीटा, तो थीटा इज इक्वल टू या tan theta is equal to कितना आ गया 1/2, ठीक। क्या टेन थीटा 1/2 कोई वैल्यू होती है, सोच लेना, ठीक। अब आप, आप मुझे बताओ theta is equal to tan inverse 1/2 को कितना लिखेंगे, कमेंट सेक्शन में लिख के बता देना यार, इतना तो कर ही सकते हो ना आप मेरे लिए। थीटा की वैल्यू आप मुझे बताओ कितनी लिखेंगे, मैं तो एक सेकंड में लिख दूंगा, लेकिन आप मुझे बताएंगे तो मुझे बहुत मजा आएगा, ठीक। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। अब मान के चलो ये वाला क्वेश्चन आ गया, किसी भी एंगल पे आ गया, अब क्या करेंगे सर, तो बहुत आसान है, कोई दिक्कत नहीं है। बारिश एंगल पे हो रही है ना, तो अब मैं इस बारिश को रिजॉल्व कर लूंगा, बस सिंपल सी बात है। तो ये बारिश हो रही है 10 मीटर पर सेकंड और ये बंदा भाग रहा है आगे 5 मीटर पर सेकंड से, तो मैं इस बारिश को रिजॉल्व करूंगा।
ठीक, तो ये देखना वर्टिकल के साथ एंगल बन रहा है 45 डिग्री, तो इस बारिश के दो कंपोनेंट, देखो कभी भी रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर क्या कहता है कि वेलोसिटी ऐसे है तो ये मेरा हाथ कहां जा रहा है, आगे भी और नीचे भी, कहां जा रहा है, आगे भी और नीचे भी, तो एक कंपोनेंट ये आगे और एक कंपोनेंट नीचे, इसके साथ एंगल बन रहा है 45 डिग्री, तो भाई ये वाले कंपोनेंट का नाम हो जाएगा बी कॉस 45 और ये वाले का नाम हो जाएगा बी साइन 45। ठीक सुनो, अब ये v की वैल्यू कितनी है 10, तो 10 इंटू कॉस 45 की वैल्यू 1/2, और यहां भी एक मिनट, कॉस 45 की वैल्यू 1/2 होती है क्या? <laughs> नहीं होती, 1/√2 होती है। तो यहां पर ये वैल्यू कितनी हो गई, ये 1/√2, ठीक है, और ये वैल्यू भी कितनी हो गई, ये वैल्यू भी हो गई 1/√2। तो यहां पर ये ये वैल्यूज कितनी हुई, थोड़ा सा जो कॉम्प्लेक्स हो जाएगा ना फिर, तो मैं इस एंगल को बदल देता हूं, ये एंगल कितना ले लेता हूं, ये एंगल मैं ले लेता हूं 37 डिग्री, ठीक है। तो अगर मैं ये एंगल 37 डिग्री ले लेता हूं, 37, तो याद रखो कि यहां पर 37 की वैल्यू कितनी होती है, साइन सैंतीस की वैल्यू होती है पैंतीस, थ्री बाई फाइव, साइन 37 की वैल्यू होती है थ्री बाई फाइव, ठीक। और यहां पर तो यहां पर कॉस 37 की वैल्यू होती है फोर बाय फाइव, ध्यान रखोगे ये वैल्यूज हैं, ठीक। साइन 37 की वैल्यू थ्री बाय फाइव और कॉस 37 की वैल्यू फोर बाय फाइव। तो अगर ये वेलोसिटी है आपके पास इस डायरेक्शन में, ये वेलोसिटी आपके पास इस डायरेक्शन में 10, तो आप इसको रिजॉल्व करोगे तो भाई ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 10, ये है ना 37 डिग्री, तो ये हो जाएगा 10 कॉस 37 और ये वाली वेलोसिटी हो जाएगी 10 साइन 37, बस खत्म है। अब आप इसको रिजॉल्व करोगे तो 10 कॉस 37 की वैल्यू फोर बाय फाइव और तो यहां से कैंसिल हो जाएगा, तो आप इसको मान लें कि भाई ये, तो ये हो गया आपके पास 8 मीटर पर सेकंड और इसकी वैल्यू 10, साइन 37 की वैल्यू थ्री बाय फाइव, तो ये हो गया आपके पास 6 मीटर पर सेकंड। तो आप अगर इस रेन की वेलोसिटी निकालो तो 6 मीटर पर सेकंड यहां है और 8 मीटर पर सेकंड यहां है। तो अगर मैं इस रेन की वेलोसिटी लिखूंगा तो क्या आएगी, V velocity of rain, velocity of rain with respect to ground कितनी आई, ये आ गई आपके पास माइनस का 6 आई कैप और ये माइनस का 8 जे कैप। बस ये आपके पास इक्वेशन बन गई, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अब मैन की वेलोसिटी कहां है, तो मैन की वेलोसिटी है आपके जो है माइनस का फाइव आई, सॉरी ये राइट साइड है ना, तो मैं इसको बोलूंगा फाइव आई कैप। बस अब आपको इक्वेशन बनाना है, बहुत आसान है, बहुत आसान है। क्या करेंगे भाई, बहुत सिंपल सी बात है। देखो इसमें क्या करना है आपको, फिर से एक ही चीज निकालो, क्या निकालना है, velocity of rain with respect to man. तो velocity of rain with respect to man, V R vector minus V M vector. तो देखो जरा वी आर वेक्टर की वैल्यू बताओ जरा मुझे, तो माइनस का सिक्स आई कैप माइनस का एट जे कैप और यहां पे माइनस करेंगे तो माइनस का फाइव आई कैप। अब V R vector is equal to यहां पर कितना बन जाएगा, वी आर एम, ये कितना बन जाएगा, माइनस का इलेवन आई कैप और माइनस का एट जे कैप। अब यहां पर क्या करेंगे, अब आपको क्या करना है भाई, डायग्राम बना लेना है। डायग्राम बनाओगे तो कैसे बनाएंगे देखना जरा, ये वी आर एम है, velocity of rain with respect to man, तो ये चेक करो velocity of rain with respect to man कैसे है, माइनस का इलेवन आई कैप, तो माइनस का इलेवन आई कैप इस इस डायरेक्शन में इलेवन है, ठीक, अच्छा इलेवन आई कैप, और इस साइड क्या है एट जे कैप। इन दोनों का रिजल्टेंट कहां जाएगा, इन दोनों का रिजल्टेंट कुछ इस तरीके जाएगा। अब ये हो गया एंगल थीटा, तो भाई ये वाला जो एंगल थीटा हो जाएगा इस डायरेक्शन में ये अम्ब्रेला खोल लेगा बेचारा, समझ गए। और इस थीटा की वैल्यू कैसे निकालनी है, तो इस थीटा की वैल्यू, क्योंकि ये क्या है, ये है बी आर एम, तो ये है आपका एट, ये है आपका इलेवन, तो बस लगा दो tan theta is equal to perpendicular upon base. तो परपेंडिकुलर क्या है देखना जरा, परपेंडिकुलर क्या है, यह है आपके पास इलेवन, तो इलेवन अपॉन एट, तो theta is equal to tan inverse eleven by eight. इस तरीके से आप इसको सॉल्व करेंगे। बताओ जरा क्लियर हो रहा है? बहुत आसान है, बहुत आसान है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट टॉपिक हम आ जाएंगे रिवर बोट प्रॉब्लम। इस पे से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे ये मैं आपको बताता हूं उसके। चलिए तो अभी हम आ जाते हैं the famous river boat problem, या फिर इसको हम रिवर स्विमर प्रॉब्लम भी कहते हैं। आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, छोड़ना मत, आपको सब कुछ समझ आ जाएगा, टेंशन मत लेना, जो भी केसेस बनेंगे ये इसमें से आपके एग्जाम में आ जाएगा, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो इस क्वेश्चन में क्या होता है ना, जैसे एक ये रिवर है, इसकी विड्थ कुछ डब्ल्यू है, ठीक, इसमें ऐसे पानी बह रहा है इस डायरेक्शन में, तो मैंने कहा भाई रिवर की जो वेलोसिटी हो गई लेट से वो हो गई इस डायरेक्शन में, और ये इसको मैंने नाम दे दिया velocity of river V R, ठीक। नाउ अभी समझो क्या होता है कि एक बंदा जो है, एक इंसान इस डायरेक्शन में ये रिवर के रिस्पेक्ट में स्विम करता है वी एस आर, ठीक। लेकिन होता क्या है कि नदी के बहाव के कारण वो पहुंच, देखो एक्चुअल में ए पॉइंट पे है, जाना चाहता है बी पॉइंट पे, जाना कहां चाहता है बी पॉइंट पे, लेकिन तो मैं यहां पर इसको डॉटेड लाइन से दिखा दे रहा हूं कि जाना चाहता है बी पॉइंट पे, यहां चला यहां। अब क्या हुआ, रिवर के बहाव के कारण क्या हुआ कि वो ये यहां पहुंच गया। तो अगर कोई इंसान उसको ग्राउंड से देखेगा तो ग्राउंड से देखेगा तो स्विमर की वेलोसिटी, भले ही वो स्विम कर रहा था इस डायरेक्शन में, लेकिन नदी के बहाव के कारण वो यहां आ गया, इस पॉइंट पे, बी की जगह सी पॉइंट पे पहुंच गया।
ठीक। तो आप क्या देखते हैं कि जो, जो ग्राउंड से जो इंसान इसको देख रहा होगा उसको लगेगा ये इंसान यहां नहीं बल्कि इसी डायरेक्शन में भाग रहा है, तो ये वेलोसिटी ऑफ स्विमर है, ठीक। नाउ वेक्टर वेक्टर साइन आप यहां पे लगा सकते हो। तो अब कुछ डिफरेंट, मतलब वो सर इस साइड क्यों भाग, क्यों स्विम करा उसने, क्योंकि उसको यहां पॉइंट पर पहुंचना था, तो उसको पता था कि भाई नदी मुझे ऑब्वियसली यहां पे बहा के ले जाएगी, लेकिन नदी के बहाव के कारण ज्यादा होने के कारण वो बी की जगह हल्के से इस पॉइंट पे पहुंच गया। क्लियर है? नाउ अभी देखो यहां पर आपको कुछ पॉइंट्स कैलकुलेट करने होते हैं। पहला क्या, देखो मैं आपको बता दूं कि बी पॉइंट पे पहुंचना था, सी पे पहुंच गया, तो ये जो हल्का सा इसको ड्रिफ्ट मिला, ये खिसक गया ना हल्का सा अपनी डेस्टिनेशन से, तो उसको हम बोलते हैं ड्रिफ्ट। ड्रिफ्ट का मतलब होता है हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, हल्का सा इसको बहाव मिल गया। तो अगर आपको ड्रिफ्ट निकालना है तो फॉर्मूला होता है, तो आप ये बताओ ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कवर करिए ना, तो डिस्टेंस फॉर्मूला वैसे होता है स्पीड इनटू टाइम या वेलोसिटी इनटू टाइम। तो भाई यहां पर आप ये देखोगे कि हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी इनटू टाइम, ये फॉर्मूला किसका हो जाएगा, ये हो जाएगा ड्रिफ्ट का। तो देखो यहां पर समझना, तो अभी ये जो वीएसआर है इसके हम दो कंपोनेंट करेंगे। कितने कंपोनेंट करेंगे हम, इसके दो कंपोनेंट करेंगे, ध्यान से देखना। तो एक कंपोनेंट जैसे ये अगर ये एंगल थीटा बना रहा है तो एक कंपोनेंट हो जाएगा ऊपर की साइड, इसको हम नाम देंगे वीएसआर कॉस थीटा, और इसका एक कंपोनेंट हो गया वीएसआर साइन थीटा। क्लियर है? तो देखो जरा आप समझना कि यहां पर एक्चुअल में हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी कितनी है, तो आप ये देखेंगे कि रिवर उसको यहां लेकर जाना चाह रही है और स्विमर एक्चुअल में यहां जाना चाह रहा है, ठीक। तो अल्टीमेटली जीता कौन, जीत गई रिवर, क्योंकि बहा के ले गई। तो velocity of river minus velocity of swimmer with respect to river cos theta, मतलब हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। सॉरी, यहां पर मुझे यहां पे साइन थीटा लेना चाहिए, क्या लेना चाहिए, साइन थीटा। मैंने यहां पर गलती से लिख दिया है, तो मैं यहां पे क्या ले लूंगा, यहां ले लूंगा साइन थीटा, ठीक, साइन थीटा। क्लियर है? इनटू में क्या है, टाइम, कितना टाइम उसको इस डिस्टेंस को कवर करने में लगा। तो ड्रिफ्ट आप इस तरीके से निकाल सकते हो, यही तो है हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी कंपोनेंट, ठीक ना। अभी देखो, अभी आपको निकालना होता है, इसमें जो सेकंड केस पूछा जाता है, time taken to cross the river. River को क्रॉस करने में ये बताओ कि इस स्विमर का कौन सा वाला कंपोनेंट रिस्पॉन्सिबल होगा, ये वीएसआर कॉस थीटा वाला कि साइन थीटा वाला? आंसर है परपेंडिकुलर कंपोनेंट कॉस थीटा वाला। तो भाई टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड या वेलोसिटी। तो भाई आप ये देखो यहाँ पे कि ये इतनी डिस्टेंस है, इतनी डिस्प्लेसमेंट इसको कवर करनी है, डिस्प्लेसमेंट बोलना चाहिए मुझे यहाँ पे, तो ये W रिवर की width upon perpendicular cos theta वाला कंपोनेंट वेलोसिटी का। इस तरीके से आप टाइम निकालेंगे। अभी समझना यहाँ पे आप इसको, ठीक। इसमें अब एक आध क्वेश्चन और एक आध जो है दो, दो केस और बनते हैं इसमें, कैसे कैसे बनेंगे, तो एक मिनट रुको जरा।
एक मिनट रुको जरा। अब मान के चलो कि यहां पर आपसे एक और पॉइंट पूछा गया, और वो पॉइंट क्या पूछा गया देख लेते हैं। यहां पर आपसे पूछा गया कि भाई मिनिमम टाइम कब लगेगा, क्योंकि हमें पता है कि टाइम पीरियड का फॉर्मूला ये होता है। तो आपसे पूछा जाएगा कितने एंगल पे जाए कि मिनिमम टाइम लगेगा। तो सिंपल सी बात है कि भाई जीरो डिग्री पे जाए, सीधा सीधा निकल जाएगा तो उसको मिनिमम टाइम लगेगा। या फिर मैं ऐसे बोलूं, मुझे ऐसे बोलना चाहिए कि टाइम का फॉर्मूला ये है, टाइम का फॉर्मूला ये है, तो मिनिमम टाइम कब हो सकता है, जब डेनोमिनेटर मैक्सिमम हो जाए। जब डेनोमिनेटर मैक्सिमम हो जाता है तो आंसर छोटा आता है। हाँ, तो डेनोमिनेटर मैक्सिमम कब होगा, जब ये कॉस की वैल्यू मैक्सिमम मतलब जीरो डिग्री हो जाए। तो कॉस जीरो पर यहां पर आप ये देखेंगे कि भाई ये जो डब, ये जो टाइम है ये कैसा मिलेगा, ये मिनिमम मिलेगा। तो आपको ये फॉर्मूला डायरेक्ट पुट कर देना है बी एस आर। ठीक ना, शॉर्टेस्ट पाथ, शॉर्टेस्ट पाथ का मतलब है जीरो ड्रिफ्ट, शॉर्टेस्ट पाथ का मतलब है जीरो ड्रिफ्ट। देखो क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है कि भाई कितने एंगल पे जाए, कितने एंगल पे जाए कि शॉर्टेस्ट पाथ कवर करे, कितने एंगल पे जाए कि भाई ये जो ए से है वो बी पे जाके पहुंचे, समझे, ए से स्टार्ट करे और बी पे पहुंचे, कितने एंगल पर इस स्विमर को जो है, अ, स्विम करना चाहिए। तो बड़ी सिंपल सी बात है कि जब ये बी आर, ना तो वी आर ज्यादा हो और ना ही ये बी एस आर ज्यादा हो, सिर्फ परपेंडिकुलर कंपोनेंट हो, क्योंकि वी आर ज्यादा हुआ तो इस साइड ड्रिफ्ट कर जाएगा, बी एस आर ज्यादा हुआ तो इस साइड ड्रिफ्ट कर जाएगा, ये सीधा जाना चाहिए। तो ऐसे केस के लिए क्या करेंगे कि भाई B S R sine theta और वी आर ये दोनों बराबर होना चाहिए, या साइन थीटा की वैल्यू निकालेंगे और theta is equal to sine inverse, sine inverse V R upon B S R, ये हमारी कंडीशन बन जाएगी। अभी हम आगे पढ़ेंगे इसमें, अभी हम आगे पढ़ेंगे projectile motion, the most important topic from motion in plane. और इसको पढ़ाएगा, इसको पढ़ाएगा मेरा छोटा भाई। अब मुझे कमेंट करके बताना कि कौन ज्यादा बढ़िया है, ठीक, कमेंट सेक्शन में मुझे बताना, छोटा भाई या मैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं।
इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं projectile motion within 30 minutes. Trust me guys, जितना projectile motion आप दो घंटे में पढ़ेंगे ना, उतना मैं आपको 30 मिनट के अंदर अंदर सिखा करके भेजूंगा, उससे भी कम टाइम लग सकता है। हाँ, तो आप ये मान के चलो कि भाई ये आप दो तीन बच्चे देख रहे हो, ये बच्चा इतना खुश क्यों हो रहा है, क्योंकि उसको पता है कि भाई यहाँ आया तो projectile motion सीख के जाएगा। ये देखो, ये लड़की भी देखो कितनी खुश हो रही है, क्योंकि इसको भी पता है कि अब चाहे निशाना लगे या ना लगे, लेकिन projectile motion पे इसका निशाना पूरी तरीके से ठीक बैठने वाला है। ये देखो, ये अलग ही इसको फुटबॉल चल रही है, क्योंकि इसको भी पता है अब चाहे फुटबॉल खेलूं या, या क्रिकेट, इसका projectile motion बनेगा बस, और कुछ नहीं हम कह सकते हैं। तो इससे पहले तो सबसे पहले हम बात करेंगे एक्चुअल में projectile motion होता क्या है, और उसमें भी हम ये जानेंगे कि प्रोजेक्टाइल क्या है, क्योंकि इसमें ना ये सब कुछ खेल है छोटे-छोटे टर्म्स का, वो टर्म्स हमें समझ लेने हैं। जैसे मान के चलो मैं आपसे कहता हूं कि प्रोजेक्टाइल क्या होता है, तो सर ऑब्जेक्ट को ही हम फिजिक्स की लैंग्वेज में प्रोजेक्टाइल कहते हैं। नॉर्मली हम बोलते हैं पाथ मतलब रास्ता, और हम इसको, आ, बोलते हैं ट्रेजेक्टरी इन projectile motion. ठीक, चलिए अगर मैंने कहा मैंने एक ऑब्जेक्ट को फेंका और इसको कितना टाइम लगा हवा में, तो मैं इसको नॉर्मल बोल सकता हूं टाइम इन एयर, लेकिन इसी चीज को Projectile Motion में टाइम ऑफ फ्लाइट कहा जाता है। फ्लाइट मतलब उड़ने वाला समय, ठीक। हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को हम शॉर्ट फॉर्म में क्या बोल देते हैं, रेंज। तो बच्चों को डर लगता है, बोलो अरे सर टाइम ऑफ फ्लाइट निकालना है, रेंज निकालना है, सर मैं कैसे, मैं तो मर जाएगा। हाँ, तो आपको ये समझ लेना है कि घबराना नहीं है, ये सिर्फ छोटे छोटे से नाम है। अभी Projectile Motion क्या होता है, तो देखो Projectile Motion ऐसा मोशन है जो कि सबसे पहली चीज, पहली चीज Projectile Motion एक टू डायमेंशनल मोशन है under the influence of gravity, मतलब जिसको ग्रेविटी कंट्रोल करती है। और एक्चुअल में Projectile Motion में जब किसी ऑब्जेक्ट को फेंका जाता है तो इसका पाथ मतलब रास्ता पैराबोलिक होना चाहिए। फॉर एग्जांपल मैं आपसे कहता हूं कि मेरे पास ये मार्कर है, इस मार्कर को या इस पेन को मैंने इस तरीके से फेंका, ठीक, ये देखो इस तरीके से फेंका, तो आप क्या देखते हैं कि भाई ये मोशन कैसा है, ये मोशन टू डायमेंशनल मोशन है, टू डायमेंशनल मोशन है, और इसका पाथ मतलब रास्ता कैसा है, पैराबोलिक। और जैसे ये मेरे हाथ से छूटी, इसको किसने कंट्रोल किया, इसको ग्रेविटी ने कंट्रोल किया। तो ऐसा मोशन जिसका जो टू डायमेंशनल हो, ऐसा मोशन जो टू डायमेंशनल हो, पाथ पैराबोलिक हो, और इसको कौन कंट्रोल करे, ग्रेविटी कंट्रोल करे, ऐसे मोशन को हम Projectile Motion कहते हैं। बात समझ में आई? Projectile Motion के कुछ एग्जांपल्स मैं आपको देता हूं, जैसे कि आपका एक फ्रेंड है, उसने मस्त सा शॉट मारा और आप गए लपक के आपने डाइव मारी और आपने जो इस तरीके से बोला आपकी बॉडी छिल गई, आप मस्त गर्मी वाला डांस करने लगे, लेकिन आपने क्या कि आपने इस बॉल को कैच कर लिया। तो बॉल का रास्ता कैसा हुआ, कुछ इस तरीके का ऐसा। तो ऐसे वाले पाथ को ही Projectile Motion कहा जाता है, या कहूं पैराबोलिक पाथ कहा जाता है। क्या, क्या कहा जाता है? पैराबोलिक पाथ, और ऐसे मोशन को Projectile Motion कहा जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे आप यहां देखेंगे, जैसे ये बंदा जो है आप इसको देख रहे हैं, इसने वाटर स्ट्रीम जा रही है इसकी कुछ इस तरीके से, तो ये वाला रास्ता भी कैसा है, ये, ये भी पैराबोलिक है। इसने जो है बॉल को किक किया, अब ये देखो इसने तो किक कर दिया, लेकिन इसको कंट्रोल, ये टू डायमेंशनल है आप मानते हैं, इसको कंट्रोल अब कौन कर रहा है, इसने तो किक कर दिया ना, इसको कंट्रोल कर रही है अभी ग्रेविटी, मतलब ऊपर जाएगी अब नीचे आएगी, वेलोसिटी लगातार बदलेगी, तो कौन कंट्रोल कर रहा है, ग्रेविटी। आप ये देखो Projectile Motion, जैसे मान के चलो कि चाहे, चाहे भाई, अ, बुलेट बंदूक की गोली बाहर निकले या फिर यहां से तीर बाहर निकले, इनका मोशन भी कैसा होता है, प्रोजेक्टाइल। एक्चुअल में क्या होता है, आप ये मान के चलो कि यदि इस, यदि इस कन्या को यहां पर, यदि इस कन्या को यहां पे जो है, अ, हिट करना है, इसको यहां पे, यहां पे, यहां हिट करना है, तो इसको पता है कि अगर मैं जो है ना यहां से एरो छोड़ूंगी तो होगा क्या कि इस एरो पर भी ग्रेविटी का इफेक्ट होगा और ये एरो भी यहां से घूम के जाएगा। ये गया तो इस तरीके से है, ये अगर सीधा मारे, ये बिल्कुल सीधा मारे ऐसे, इसको यहां हिट करना है तो सीधा जाएगा तो कहां घुसेगा, तो ये ऐसे <laughs> नहीं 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 ज्यादा सीधा नहीं, ज्यादा नहीं झुकाना है, ठीक है, तो ये ऐसे जाएगा इस तरीके से, ये ऐसे गया ये ऐसे गया और यहां से घूमते हुए ये यहां घुस जाएगा, ठीक है, मतलब हमने यहां नहीं रखा है, ठीक, चलो मैं हटा देता हूं ना। तो आपको समझना है, रैंडम लिया है मैंने, कोई जानबूझ के नहीं करा है, ठीक है ना। तो आप ये समझो कि एक्चुअल में क्या है कि इसको रखना है ऊपर, ठीक, चलिए इसको रखना है कहां, इसको रखना है ऊपर, ठीक, ताकि ये घूम के आएगा और यहां पर एग्जैक्ट, मतलब इसने ऊपर रखा तो एक्चुअल में होगा क्या कि भाई एक्चुअल में होगा ये कि यहां से आएगा और ये इस तरीके से घूम जाएगा। क्लियर हुई बात ना? तो बात समझ में आ गई। तो एक्चुअल में Projectile motion हम हर जगह देखते हैं, ठीक, हम हर जगह Projectile motion को देखते हैं। चलिए और हम आगे देखेंगे थोड़ा सा। चलिए अभी होता क्या है कि भाई Projectile motion में कुछ प्रॉपर्टीज होते हैं, कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज। जैसे कि आप ये समझेंगे Projectile motion में क्या होता है कि भाई it is a two dimension, ये तो हम समझ लिया। अब इसे कुछ प्रॉपर्टीज हैं, जैसे कि अगर आप किसी प्रोजेक्टाइल को, मतलब ऑब्जेक्ट को स्ट्रेट फेंकते हैं ऊपर, ठीक, तो स्ट्रेट ही वापस आ जाएगा अगर, तो ये Projectile motion नहीं हो पाएगा। तो भाई projectile motion should not be, या projectile should not be thrown with exactly vertical velocity. चलिए आगे हम बात करेंगे कि भाई Projectile motion में आप ये माने कि हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी नेवर चेंज, जो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है ये कभी चेंज नहीं होती, क्योंकि एक्चुअल में जैसे मान के चलो मैं कहता हूं कि भाई Projectile motion की हम बात करें तो इसके पास कितनी वेलोसिटी होती है, एक होती है आपके, एक होती है आपकी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी, वेट, एक होती है हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी और एक होती है वर्टिकल वेलोसिटी। अभी क्या होता है ना कि जो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है, ये हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है, इसको ग्रेविटी इफेक्ट नहीं करती, क्योंकि वो तो आगे बढ़ना चाहता है, जो ऊपर जाना चाह रहा है उसको ग्रेविटी नीचे खींच रही है। तो आप ये देखेंगे कि हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी को ग्रेविटी अफेक्ट नहीं करती, इसलिए horizontal velocity never change, horizontal velocity कभी चेंज नहीं होती, ठीक, always remain same during projectile motion. चलिए इतनी बात हो गई ना। आगे आप ये लिखेंगे कि vertical velocity keeps on changing. अभी क्या होता है ना कि ग्रेविटी किसको अफेक्ट करती है, ऊपर जाने वाले कंपोनेंट को, या कहूं वर्टिकल कंपोनेंट को। हाँ, तो और जो वर्टिकल वेलोसिटी है लगातार बदलती रहती है, लेकिन हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी हमेशा सेम रहती है, चाहे हम किसी भी पॉइंट पे देखें। तो वर्टिकल वेलोसिटी कुछ मैं बात बताता हूं, जैसे अगर आपने बॉल को फेंका किसी भी पर्टिकुलर, पर्टिकुलर वेलोसिटी से, और इसके पास इसके हमने दो कंपोनेंट किए, एक हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल, प्रोजेक्टाइल ऐसे गया तो ये हॉरिजॉन्टल और ये वर्टिकल। तो आप यहां पर देखेंगे कि भाई इसके पास एक्चुअल में क्या है, ये वर्टिकल वेलोसिटी है और ये क्या है, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है। तो आप ये देखेंगे धीमे धीमे ये अभी देखो ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, अब ये और ऊपर नहीं जा पा रहा। That means हम बोल सकते हैं कि अब ये और ऊपर नहीं जा पा रहा ना, तो वर्टिकल वेलोसिटी हो गई इस जगह पे जीरो, लेकिन हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी तो है इसके पास। तो हम क्या बोलेंगे कि हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी हमेशा सेम रहती है, लेकिन वर्टिकल वेलोसिटी लगातार बदलती रहती है। टॉप मोस्ट पॉइंट पे जीरो हो जाती है, इसके बाद फिर से वर्टिकल वेलोसिटी बढ़ेगी, फिर से वर्टिकल वेलोसिटी बढ़ेगी। बात क्लियर हुई? तो ये कुछ बेसिक सी प्रॉपर्टीज हैं इसकी। नाउ जरूरी नहीं होता कि Projectile motion सिर्फ ऐसे जाए और ऐसे आए। Projectile motion अगर ऐसे है तो उसका आधा पार्ट भी आप ये देखेंगे इतना, तो ये भी क्या है, ये भी पैराबोलिक पाथ होता है, तो आप इसको भी क्या बोलते हैं, ये भी Projectile motion का एक टाइप है। अगर कोई कोई भी चीज मान को चलो मैंने छत से फेंकी और सीधे फेंक दी तो छत से ऐसे गई, और ये भी क्या है, Projectile motion का ही एक टाइप है। अब हम बात करेंगे Projectile motion बेसिकली कितने टाइप के होते हैं। तो Projectile motion, Motion बेसिकली दो टाइप के होते हैं, एक होता है एंगुलर Projectile motion, दूसरा होता है हॉरिजॉन्टल Projectile motion. जब मैं किसी बॉल को किसी एंगल के साथ फेंकता हूं तो इसका रास्ता कुछ ऐसा होता है और इसको बोलता हूं एंगुलर Projectile motion. लेकिन जब मैं किसी बॉल को सिर्फ और सिर्फ हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी के साथ फेंकता हूं कुछ इस तरीके से, तो इसको बोलता हूं मैं हॉरिजॉन्टल Projectile motion. तो सबसे पहले हम बात करेंगे हॉरिजॉन्टल Projectile motion की, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं इसमें कुछ दो तीन टर्म्स हैं, उसके लिए आपको कैसे कैसे वर्क करना है ध्यान रखो। ये एकदम गोल्डन नोट्स है, इनको डाउनलोड जरूर से कर लेना टेलीग्राम से ना हो। अभी देखो, कभी भी आपको टाइम ऑफ फ्लाइट निकालना है तो कौन से एक्सिस में वर्क करना है, दो ही एक्सिस हैं, या तो एक्स या फिर वाई। तो देखो टाइम ऑफ फ्लाइट, फ्लाइट मतलब उड़ना, तो क्या आप रोड पे उड़ते हो क्या? नहीं, आप उड़ते हो ऊपर। That means time of flight का मतलब है आपको वाई एक्सिस में वर्क करना है, ठीक। हाइट ऑफ प्रोजेक्टाइल, हाइट होती है ऊपर, तो हाइट निकालना है तो भी आपको वाई एक्सिस में वर्क करना है। रेंज, रेंज मतलब कितनी दूरी, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, तो आपको एक्स एक्सिस में वर्क करना है। डायरेक्शन कभी भी निकाल लो किसी भी चीज की तो हमेशा टेन थीटा लगाते हैं, ठीक ना। समझो भी, अभी देखो time of flight, time of flight निकालना है, हाइट ऑफ प्रोजेक्टाइल निकालना है, तो आप सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन लगाएंगे, लेकिन कौन से एक्सिस के साथ, वाई एक्सिस के साथ, ठीक। चलिए, अगर आपको रेंज निकालना है तो रेंज का फॉर्मूला होता है distance is equal to speed into time of flight, क्योंकि रेंज एक्चुअल में क्या है, डिस्टेंस ही तो है। चलिए साइन कन्वेंशन की हम बात करें, क्योंकि ये सबसे ज्यादा कंफ्यूजिंग पॉइंट होता है, तो हमेशा याद रखो एवरीथिंग, अगर सारी चीजें सेम ही डायरेक्शन में, जैसे मोशन सिर्फ और सिर्फ नीचे की साइड हो रहा है तो हमेशा पॉजिटिव साइन लो, कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन कोई मोशन अगर बॉल ऐसे जा रही है, पहले ऊपर फिर नीचे, तो यहां पर दोनों टाइप के मोशन है, अप साइड भी और डाउन साइड भी। तो आप ये देखेंगे कि भाई कभी भी अपवर्ड हो तो पॉजिटिव ले लो, डाउनवर्ड हो तो नेगेटिव ले लो। सबसे पहले हम बात करेंगे हॉरिजॉन्टल Projectile motion की, इसमें हम सारी चीजों को कैलकुलेट करेंगे, ठीक। उसके बाद आपका कौन सा है भाई, एंगुलर Projectile motion. तो देखो मान के चलो आप एक बिल्डिंग पे खड़े हुए जिसकी हाइट है एच, कितनी हाइट है, एच। अब आपने यहां से एक बॉल को, मतलब एक प्रोजेक्टाइल को प्रोजेक्ट किया, फेंका कुछ इस तरीके से, सिर्फ और सिर्फ कौन सी वेलोसिटी है अभी, तो आपने देखा कि अभी तो आपने ये हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी ही दी है, दैट मींस इसके पास अभी कौन सी वेलोसिटी है, इनिशियली कौन सी वेलोसिटी है, initial velocity in x axis है, कितनी है, आपने कहा सर you है। आप मुझे बताओ क्या अभी ये बॉल ऊपर या नीचे जा रही है स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में यहां पे नहीं, तो इसके पास इनिशियली वाई एक्सिस में वेलोसिटी कितनी है, जीरो। लेकिन जैसे ही आपके हाथ से छूटेगी ग्रेविटी इसको अपनी गोद में बैठा लेगी, बोला अब बेटा मैं कंट्रोल करूंगी तुम्हारे मोशन को। तो यहां पे देखो ग्रेविटी के कारण यहां पे वर्टिकल वेलोसिटी भी आ गई और यहां पर हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी भी आ गई, लेकिन हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी हमेशा क्या रहेगी, सेम रहेगी। वर्टिकल वेलोसिटी कैलकुलेशन करेंगे तो यहां पे वर्टिकल वेलोसिटी कभी भी निकालनी है तो फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन से कैलकुलेट कर लोगे। देखो देखो मैंने शॉर्ट में लिख दिया, ठीक है, निकाल देंगे। चलिए अभी देखो, तो अब यहां पे क्या करना है कि भाई ये इस तरह से हम vx और vy आ जाएगा। लेकिन सबसे पहले मुझे निकालना है टाइम ऑफ फ्लाइट। तो टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए कौन सी इक्वेशन बोला, सेकंड इक्वेशन, और कौन सी एक्सिस, वाई एक्सिस। तो देखो s is equal to ut plus half a t square होता है, बोला सर होता है। अब आप यहां पे देखो कि कौन सी एक्सिस में, देखो displacement in y axis, initial velocity in y axis और एक्सेलरेशन वाई एक्सिस। तो आप ये देखेंगे कि भाई देखो displacement in y axis, Y axis में बॉल एच हाइट पे थी, अभी कहां आ जाएगी, नीचे आ जाएगी बिल्कुल ग्राउंड पे। तो ये डिस्प्लेसमेंट क्या ले ली, एच ले ली। नाउ इनिशियली इसके पास कोई भी वर्टिकल वेलोसिटी नहीं थी तो यू वाई की value zero. Acceleration vertical Y axis के तो कौन सा हो रहा है, ग्रेविटी कारण, तो ए इज इक्वल टू आ गया जी। साइन कन्वेंशन की बात करें तो सारा का सारा जो मोशन है ये कहां है, नीचे की साइड है। तो जब सारा मोशन एक ही साइड होता है तो हम क्या करते हैं, हमेशा पॉजिटिव साइन लो। तो देखो एच इज इक्वल टू, ये वैल्यूज हमने पुट किया, zero is equal to half g t square, तो यहां से टी की वैल्यू निकल गई। ये टी क्या है, टाइम ऑफ फ्लाइट, कि भाई प्रोजेक्टाइल को इतना टाइम लग जाएगा अब हमें, t is equal to root two h by g. अभी रेंज निकालना, तो रेंज का फॉर्मूला होता है horizontal velocity into time of flight. तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी क्या है, u into time of flight की वैल्यू हो गई ये, तो रेंज निकल गई। अब मुझे निकालना है वेलोसिटी एट एनी इंस्टेंट। बोला किसी भी पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पर अगर मुझे वेलोसिटी निकालनी है तो सर कैसे निकालूंगा। तो आप ये समझो कि देखो किसी भी पर्टिकुलर इंस्टेंट पे आप देखेंगे तो दो वेलोसिटी होंगी, ठीक, ये vx और vy। तो आपने देखा कि यहां पर जो रिजल्टेंट वेलोसिटी है इसको आपने नाम दिया b, क्या नाम दिया, b। तो आप ये देखो रिजल्टेंट वेलोसिटी के बीच में एंगल कितना है, थीटा। चलिए, तो अगर आप यहां पर क्या करेंगे, यहां पर रिजल्टेंट वेलोसिटी निकालनी है तो कभी भी क्या करो भाई, देखो v क्या है, resultant velocity at any instant, तो देखो root v x square plus v y square, ये फॉर्मूला होता है। अब आप ये देखो we x की वैल्यू क्या है, हमेशा सेम रहने वाली है u, horizontal velocity never change. Now इसके बाद vy क्या होता है, तो vy क्या है, वर्टिकल वेलोसिटी कौन सी इक्वेशन से निकालोगे, फर्स्ट इक्वेशन से। तो हमने देखो vy is equal to, क्योंकि वर्टिकल वेलोसिटी है ना तो y axis ही लगने वाली है, vy is equal to uy plus gt। तो आपने यहां से uy की वैल्यू तो आपको बताया क्या होती है, जीरो, ठीक। अब इसके बाद vy की वैल्यू क्या आ गई, gt। तो यहां से आप इसको ऊपर लेके चलेगा और इसकी वैल्यू आपने पुट कर दी, तो v is equal to क्या निकल के आ गया, u square root u square plus g square t square, vy का स्क्वायर करना है ना। चलिए अभी हम आगे बढ़ जाएंगे। अब हमें क्या निकालना है, अब हमें निकालना है डायरेक्शन। तो डायरेक्शन ऑफ रिजल्टेंट निकालने के लिए लगाओ टेन थीटा। टेन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो अगर आप यहां पे देखेंगे, अगर ये हम इस ट्रायंगल की बात कर लें तो ये आपका हो जाएगा vy और ये आपके पास है vx। तो आप ये देखेंगे कि भाई परपेंडिकुलर अपॉन बेस लगाओगे तो ये यहां पर बन जाएगा vy upon vx, vy की वैल्यू है रूट, हाँ जी, vy की वैल्यू क्या निकाली, gt निकाली, हाँ vy की वैल्यू क्या निकाली है, gt, ठीक है, ठीक। चलिए तो vy की वैल्यू निकाली हमने gt, तो यहां पे सिंपल कितना आ जाएगा, यहां पे आ जाएगा आपके पास gt अपॉन u। तो theta is equal to tan inverse, tan inverse gt upon u, ये आ गया आपके पास डायरेक्शन ऑफ जो नेट वेलोसिटी है, ठीक है। चलिए अभी हम आगे बढ़ जाएंगे और हम अभी हम पढ़ेंगे एंगुलर projectile motion. तो आप यहां पर हेडिंग बना सकते हैं एंगुलर एंगुलर projectile motion, ठीक ना। अभी समझो नाउ, अभी देखो एंगुलर projectile motion में क्या तो कुछ भी नहीं है, सेम स्टेप फॉलो करना है, सेम स्टेप। अभी देखो होता क्या है कि जब आप किसी बॉल को आ, किसी एंगल से थ्रो करते हो तो हम इसको क्या बोलते हैं, सर ये एंगुलर projectile motion है। तो मैंने कहा यहां पर ना अभी इनिशियली इसके पास कुछ वेलोसिटी होगी, मैंने इसको you velocity से फेंका, अब ये ग्राउंड के साथ कुछ एंगल बन रहा है थीटा, तो आप ये बताओ इस वेलोसिटी कितने कंपोनेंट, एक तो ये बॉल इस साइड एक्स एक्सिस में जा रही है और ऊपर नीचे भी जा रही है, तो इसके बाद दो वेलोसिटी हो गई, एक हो गई initial velocity in Y axis और एक हो गई initial velocity in X axis. तो आप ये देखो जिसके साथ एंगल थीटा बनता है उसको हम बोलते हैं you cos theta, और जिसके साथ एंगल वाई थीटा नहीं बनता उसको हम नाम देते हैं you sine theta. तो आप मुझे ये बताइए कि भाई ऊपर जाने के लिए कौन सी वेलोसिटी रिस्पॉन्सिबल है, तो आपने कहा सर ऊपर जाने के लिए वेलोसिटी रिस्पॉन्सिबल है you sine theta और आगे बढ़ने के लिए you cos theta. तो जब भी रेंज निकालेंगे तो you cos theta लेंगे और जब भी वाई एक्सिस की बात करेंगे तो you sine theta लेंगे, बस इतनी सी बात है। और आप जानते हो कि मैक्सिमम हाइट पर कौन सी वेलोसिटी जीरो हो जाती है, वर्टिकल वेलोसिटी, ठीक, कितनी हाइट पे, ये मैक्सिमम हाइट पे, एच मैक्स की जब भी हम बात करेंगे ना, बस कोई दिक्कत नहीं अभी ना। अभी समझो कि जब भी मुझे टाइम ऑफ फ्लाइट निकालना है तो आप ये बताओ कि टाइम ऑफ फ्लाइट निकालना है ना, तो डिस्प्लेसमेंट कितनी हुई वाई एक्सिस में पूरे projectile motion खत्म होने पे। देखो बॉल यहां पे थी ग्राउंड पे और फाइनली कहां पहुंच गई, ग्राउंड पे, तो ये वेलोसिटी क्या, मतलब डिस्प्लेसमेंट कितनी, जीरो। अब ये देखो initial velocity in Y axis तो कितना हो जाएगा, u sine theta, Y axis में initial velocity u sine theta, time of flight की जगह टी लिखा, ये तो निकालना है ना। अभी देखो ये मोशन ऊपर भी हो रहा है और नीचे भी, पहले बॉल जा रही है ऊपर और नीचे, तो अभी हम क्या लेंगे, ए की जगह पे माइनस जी, क्योंकि जो भी कन्वेंशन साइन कन्वेंशन हिसाब से देखो तो you sine theta ऊपर की साइड है तो मैंने प्लस ले लिया, और यहाँ पे नीचे की साइड है तो यहाँ पे माइनस ले लिया, हाफ जी टी स्क्वायर। अभी आप क्या करेंगे भाई, हाफ जी टी स्क्वायर आ जाएगा इस साइड, ठीक, इज इक्वल टू में क्या हो जाएगा, u sine theta into T, तो यहां से टी स्क्वायर से ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहां से टी की जो वैल्यू निकल के आएगी ये हो जाएगी आपके पास two u sine theta upon g. तो टाइम ऑफ फ्लाइट का जो फॉर्मूला है वो क्या बन गया, two u sine theta upon g. अच्छा, इसके बाद मुझे क्या निकालनी है, रेंज। तो रेंज का फॉर्मूला क्या होता है, रेंज का फॉर्मूला होता है horizontal velocity into time of flight. अभी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी क्या है, देखो जरा, horizontal velocity u cos theta, तो आपने यहाँ पे लिख दिया you cos theta. अभी टाइम ऑफ फ्लाइट की वैल्यू क्या निकाली, two u sine theta by g, तो आपने ये लिख दिया। अब मैंने इसको देखो यू का इंटू you से कर दिया तो ये हो गया you square, ठीक। अब देखो ये सीधा करके लिख दिया मैंने two sine theta cos theta. Now अभी two sine theta cos theta का फॉर्मूला क्या होता है, साइन टू थीटा, या मैं कहूं sine theta, sine two theta को जब ओपन करता हूं तो आता है two sine theta cos theta. अभी आप ये समझो कि भाई अगर मुझे निकालनी है मैक्सिमम रेंज, क्या निकालनी है, यहां पे लिखूंगा, यहां पे लिखूंगा फॉर मैक्सिमम रेंज, ये तो हो गया रेंज का फॉर्मूला, लेकिन अगर मुझे मैक्सिमम रेंज निकालनी है तो थीटा कितना होना चाहिए, तो आप ये देखो अगर मुझे मैक्सिमम रेंज निकालनी है तो साइन होना चाहिए 90 डिग्री। हाँ, ये साइन कितना होना चाहिए 90 डिग्री, क्योंकि साइन 90 की वैल्यू 1 होती है ना मैक्सिमम। तो साइन 90 होने के लिए यहाँ पे थीटा कितना होना पड़ेगा 45, क्योंकि ये लिखा है 2 का इंटू 45 तब तो 90 बनेगा। तो थीटा की वैल्यू कितनी रखी 45 डिग्री। तो आर इज इक्वल टू क्या हो गया u square sine 90 upon small g. ठीक, साइन 90 की वैल्यू 1 होती है तो मैक्सिमम रेंज कितनी निकल के आ गई u square by g. Now अभी मुझे क्या निकालना है, अभी मुझे निकालना है हाइट ऑफ प्रोजेक्टाइल। तो हाइट के लिए क्या करेंगे, हाइट के लिए लगा दो थर्ड इक्वेशन। कौन सी इक्वेशन, थर्ड इक्वेशन लगा दो। अब हाइट के लिए थर्ड इक्वेशन लगानी, लेकिन कौन सी एक्सिस में, वाई एक्सिस में। तो v square is equal to u square plus two a s होता है। ठीक ना, वाई एक्सिस की बात करेंगे, किसकी बात करेंगे हम, यहाँ पे बात करेंगे वाई एक्सिस की, y axis, y axis, y axis. Now अभी आप ये समझो कि यहां पर जो है ये जब भी हम मैक्सिमम हाइट निकालना है तो मैक्सिमम हाइट के लिए बताओ मैक्सिमम हाइट पर बी वाई क्या हो जाता है जीरो। चलिए तो ये हमने क्या लिख दिया, बी वाई हो गया जीरो। ठीक, चलिए अब ये बताओ, क्योंकि हम बात कर रहे हैं कि projectile motion ऐसे हो रहा है इस डायरेक्शन में, तो आप ये समझेंगे, तो आप ये समझेंगे भाई यहां पर साइन कन्वेंशन ऊपर के लिए पॉजिटिव, नीचे के लिए नेगेटिव, तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कैसा आ जाएगा माइनस का जी, क्योंकि यहाँ पे मोशन दोनों ही डायरेक्शन में हो रहा है। तो आपने बी वाई की जगह रखा जीरो, क्योंकि वर्टिकल वेलोसिटी हो जाती है कितनी जीरो मैक्सिमम हाइट पे। नाउ यू वाई की जगह क्या लिखा, you sine theta का स्क्वायर, टू की जगह टू माइनस साइन लगा दिया, ए की जगह जी, और डिस्प्लेसमेंट इन वाई एक्सिस। आप ये देखें क्योंकि हमें क्या निकालना है मैक्सिमम हाइट, तो मैक्सिमम हाइट तक की डिस्प्लेसमेंट लेंगे ग्राउंड से, तो हमने इसको कितना लिख दिया एच मैक्स। नाउ अभी समझो इसको हमने जो नेगेटिव वाले को इस साइड भेजा और पॉजिटिव वाला यहीं रखा रह गया, तो यहां से मैक्सिमम हाइट की जो वैल्यू निकल के आ रही है that is u square sine square theta upon two g हो जाएगा इतना। चलिए अब आपको अगर बता दें कि इसमें कुछ छोटे छोटे से पॉइंट्स होते हैं, आपको ये, ये ध्यान रखना है। कभी भी अगर आपसे कहा जाए कि सेम रेंज, रेंज सेम कब होती है तो याद रखना जब भी किसी बॉल को थीटा और 90 माइनस थीटा से फेंका जाता है तो बॉल जो है सेम जगह पे जाके गिरती है। फॉर एग्जांपल अगर 30 और 60 से फेंकोगे तब भी सेम जगह पे जाके गिरेगी। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं, आपने एक बॉल फेंकी, ये ग्राउंड के साथ एंगल बना रही 30 डिग्री, और आपने दूसरी बॉल फेंकी, ये ग्राउंड के साथ बना रही है एंगल 60 डिग्री, तो दोनों बॉल सेम डिस्टेंस पर जाके गिरेंगी। आपने एक बॉल फेंकी, ये ग्राउंड के साथ एंगल बना रही 20 डिग्री, और आपने एक बॉल फेंकी जो ग्राउंड के साथ एंगल बना रही थी 70 डिग्री, तो दोनों ही बॉल कहां है सेम जगह पर जाके गिरेंगी, दोनों के लिए सेम रेंज की वैल्यू होगी। तो थीटा और 90 माइनस थीटा के लिए रेंज कैसी होती है सेम होती है। अगर हम बात करें कि भाई रेंज का और हाइट का रिलेशन क्या है तो हमेशा याद रखो four h by r is equal tan theta लगा देना। और अगर आपसे कहा जाए मैक्सिमम रेंज और हाइट का रिलेशन क्या है तो हमेशा याद रखो टेन मैक्सिमम रेंज कितने डिग्री में मिलती है 45 डिग्री पे, तो four h by r is equal to कितना हो जाएगा 1। तो आप ये देखेंगे कि भाई मैक्सिमम रेंज वाले केस में ये आप ये देखो four h is equal to क्या मिलेगा आपको रेंज, दैट मींस अगर मैक्सिमम रेंज की हम बात करें तो मैक्सिमम रेंज हाइट के 4 गुना होती है। क्लियर हो गई। जैसे मान के चलो आपके दोस्त ने शॉट मारा और वो गया भाई 100 मीटर, कितना मीटर गया 100 मीटर, ठीक 100 मीटर, तो इसका मतलब उस केस में जो रेंज होगी ना, रेंज होगी वो 25 मीटर होगी एट 45 डिग्री एंगल, ठीक। चलिए सॉरी, ये रेंज है तो ये कितना होगी, मतलब 25 मीटर तक ऊपर जा सकती है वो अगर 45 डिग्री पे गई तो हाइट, ठीक। चलिए हाँ, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि हर स्कूल के लिए इंपॉर्टेंट होता है, आपको इसको अच्छे से समझना है। इसमें आपको क्वेश्चन दिया जाता है कि भाई prove that the path of projectile is parabolic. तो आपको ना प्रो, जो Projectile Motion में पैराबोलिक पाथ को प्रूव करना होता है। तो उसके लिए आप सिर्फ दो बातों को याद रखेंगे कि रेंज के फॉर्मूले से टाइम फाइंड करो और उसे सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन में पुट कर दो। क्या, रेंज के फॉर्मूले से टाइम निकालो और सेकंड इक्वेशन में पुट कर दो, बस इतनी सी बात आपको याद रखनी है। पैराबोला प्रूव करने के लिए हमेशा आप याद रखेंगे कि भाई पैराबोला में क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनती है। पैराबोला की जो इक्वेशन है वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन फॉर्म में आती है और उसमें पावर कितनी होगी, मैक्सिमम 2 होगी। चलिए आगे बात करेंगे। तो अभी आपको प्रूव करना है Projectile Motion में पाथ प्रोजेक्ट पैराबोलिक होता है। तो उसके लिए आपने क्या किया कि हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाना है, तो हमने जो हाइट है ना उसको y के फॉर्म में लिख दिया, क्योंकि हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाना है, y is equal to a x square plus b x square, इस तरह से चले ना। तो अभी देखो हाइट को हमने y के फॉर्म में लिख दिया, रेंज हमने कितनी लिख दी, रेंज हमने लिख दी x, ठीक। रेंज कितनी हो गई, रेंज हो गई हमने एक्स एक्सिस लिख दी, ठीक ना। अभी सुनो, तो बस वही बात है कि vertical velocity u sin theta है, horizontal velocity u cos theta है, ठीक ना। अभी देखो तो रेंज के फॉर्मूले से टाइम ऑफ फ्लाइट निकालो, मतलब टी निकालो। तो रेंज का फॉर्मूला क्या है, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी इंटू टाइम, ठीक। चलो ऐसे लिख दो, रेंज का formula horizontal velocity into time. Now अभी सुनो, रेंज का है x, horizontal velocity u cos theta, time की जगह टी लिखा तो टी की वैल्यू आपने निकाल दी। अब इसको सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन में पुट कर दो। सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन क्या भाई, S y is equal to u y t minus half g t square. अभी अपन कई बार लगा चुके हैं इसको, तो देखो यहां पे आपने क्या लिखा, y displacement in y axis, ऊपर तक चेक कर लेना है आपको, ठीक ना, क्योंकि ये वाला पाथ भी क्या हो रहा है पैराबोलिक। Now अभी समझो ये y, अभी इसके बाद ये देखो कि y axis में u sin theta, अभी टाइम ऑफ फ्लाइट की जो वैल्यू मैंने निकाली है येलो से, ये लिख दी x upon u cos theta, half g t square. तो टाइम ऑफ, या कहूं कि टाइम की जो वैल्यू निकाली है वो कितनी है, x, x square upon u square cos square theta, मतलब स्क्वायर लगाना ये कर दिया। अभी यहां से आप ये देखेंगे y is equal to sin theta upon cos theta क्या होता है, tan theta, और x की जगह मैंने लिखा x, तो tan theta into x आ गया। अब इसके बाद half g u square upon cos square theta ये अपन ने साइड में कर दिया, और आप ये देखेंगे ऊपर क्या लिखा है एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर को मैंने एज इट इज छोड़ दिया। अभी आप यहां पे देखेंगे कि भाई मैं क्या कर सकता हूं कि मैंने इस टेन थीटा को मान लिया ए, तो ये बन गया ए एक्स, अभी माइनस इस पूरी वैल्यू को मान, मान लिया मैंने बी, तो ये बन गया बी, और ये क्या हो गया एक्स स्क्वायर। तो यहां पर आप ये देख सकते हैं कि भाई ये जो इक्वेशन है ये किस इक्वेशन के फॉर्म में आ गई, ये आ गई क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में। और जैसे आप इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में लक्स, जो है लिखेंगे तो ये आप बोल देंगे भाई this is quadratic equation, maximum power 2 है, एंड हेंस प्रूव इट इज, या बोल सकते हैं hence we can say path of projectile is parabolic. Now तो ये हो गया। अब इसके बाद क्या है कि भाई न्यूमेरिकल एज इट इज फॉर्मूले में आप पुट करेंगे, छोटे मोटे प्रैक्टिस से बनने लगेंगे। आप कहेंगे तो सेपरेट वीडियो न्यूमेरिकल के ऊपर बना दूंगा। अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं, आप चाहते हैं भाई इस तरह की वीडियोस और बनती रहे और एनर्जी के साथ, तो भाई आप अगर आपके लिए पॉसिबल है तो आप इस वीडियो को जरूर शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। आपके शेयर करने से मुझे बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन मिलेगा, ठीक ना। इसके साथ साथ आप टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लें ताकि जो हमने आज पढ़ा है उसके नोट्स आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे। तो thank you so much for today. Tell me in the comment section which, which is the next topic do you want for your class 11। Thank you guys.